दोस्तो मेरा जितना सरा YouTube का फ्रेंड है वीडियो को देखने के बाद बहुत सा फ्रेंड कॉमेंट करता है और इसके साथ साथ जो WhatsApp और Telegram चैनल है बहुत सा फ्रेंड हम से बात भी करता है जिस तरह से आप लोग request करते हैं उसी तरह से same to same वीडियो बनाके आप लोगों को में स क्लियार हो जाता है बहुत सा फ्रेंड का यह request है कि जो आप इलेक्टिक ओभारेड ट्रैवेलिंग क्रेन का ड्रॉइंग को पढ़ते हैं और जिस तरह से आप समझाते हैं तो इसमें जो जो सौट फ्रम है इसका फूल फ्रम के भी बता दीजिएगा तो क्या होगा बेटर त दीजिएगा तो हम लोग के अंदर में जितना सारा डाउट है वो किलियार हो जाएगा दोस्तों आज जिस तरह से मैं आप लोग को समझा दूंगा आपके अंदर में कुछ भी डाउट नहीं रहेगा किसी भी क्रेन का जो आपका ड्रॉइंग है बहुत आसान तरीका से पढ आप फास्ट टाइम ड्रॉइंग को देखिएगा पहले कुछ भी नहीं समझना है आपको अच्छा से ड्रॉइंग को 5-10 मिट देखना है देखने के बाद जिस तरह से मैं वीडियो बना कर आप लोग को समझाता हूं सेम टू सेम आपको कोशिस करना है कि आखिर यह जो आप थोड़ा थोड़ा कोशिस करिएगा तो बहुत अच्छा से सीख सकते हैं जैसे इस जगा में क्या है दोस्तो मैं बिलकुल सुरुआत से बता रहा हूं एक में आपका पी लिखा है एक में एल लिखा है तो एक फेज और एक नूटल एक में लिखा है डीपी एमसीबी डबल और फ्राम पीपी पैनल मतलब पीपी का फूल फ्राम होता है प्रोडेक्टिब पैनल और जो सीमबल यहां पर दिया हुआ है यह MCV का सीमबल है यह ओईलर का सीमबल है ओवरलूट रिले इसके बाद यह DMPR डीजिटेल मोटर प्रोटेक्शन रिले यह जो दोस्तों एक सीमब सीम्बल आपको दिखाई दे रहा है इसका मतलब क्या है जो आपका मास्टर कंट्रोलार है इसमें जो आपका मास्टर कंट्रोलारá0 में होगा एक जो पोजीशेन में होगा तभी एक किटे बनता है इसलिए ड्रॉइंग एस टाइप का आपका सिंबल दिया हुआ रहता है इसके बाद यह जो box type का बना हुआ है इसका मतलब है कि यह किसी एक का ही master controller है, चाहे यह main host का भी हो सकता है, एक जुलीर host का भी हो सकता है, long travel का भी हो सकता है, और cross travel का भी हो सकता है, जब आप drawing को देखिएगा तो उसमें साब साब पढ़ लिजिएगा कि हम किसका drawing देख रहे हैं ना हम main host का देख रहे हैं तो यह जो box बना हुआ है जितना सारा इक box के अंदर में master controller का kit दिखा रहा है यह सारा जो kit है यह आपका main host का ही है अभी जो आपका symbol है यहाँ पर दिया हुआ है symbol के यह उपर तरब दिखा रहा है तो आखिर इसका मतलब क्या है यह हो गिया हमारा host side का symbol और यह नीचे तरब दिखा रहा है इसका मतलब यह हो गिया हमारा lower side का symbol इसमें एक, दो, तीन, चार करके आप गिन सकते हैं कि जो आपका master controller में forward और reverse का kit दिया हुआ है एक, दो, तीन, चार मतलब चार step तक यह जो master controller है यह लगा हुआ रहेगा तब भी इसका जो kit है एक बाद NC बनने के बाद यह NO नहीं बनेगा इसके बाद और में वीडियो बनाके आप लेओ को symbol के बारे में बताऊंगा तो और बेटर तरीका से समझ में आएगा यह जो एक, दो, तीन, चार करके बहुत सा crane में आपको देखने के लिए क्या मिलेगा कोई एक नमबर, दो नमबर में काम करता है उसके बाद NO हो जाता है किसी में NC हो जाता है लेकिन हम यह सोचे कि सबसे असान तरीका जो है वही से पहले आपको सुरूआ करना है तब ही क्या होगा, एक, एक करके वीडियो देखता जाईएगा और आपका जो doubt है वो clear होता जाएगा यह जो आप symbol देख रहे हैं, इसका मतलब होता है कि यह जो आपका master controller के अंदर में कीठ है यह आपका reverse side पे भी काम करेगा, forward side पे भी काम करेगा काय कि यह दोनों तरब पूरा full भरा हुआ है, और reverse और forward में क्या था, एक तरब भरा हुआ था, दूसरा तरब बिल्कुल भी नहीं था तो इसी तरह से दोस्तों देखना है, कि यह पूरा भरा हुआ है, इसका मतलब यह horse side, जिसको आम लोग harvest बोलते है यह नीचे तरब भरा हुआ है, यह मतलब lower side, मतलब area side, इसके बाद जो आपका master controller में देखिएगा, कि एक, दो, तीन, तीन गो पूरा full भरा हुआ दिखाई दे रहा है, पोक्स के अंदर में, तो पहला जो है, यह एक नमबर step, यह दो नमबर step, यह तीन नमबर step, यह reverse पे भ एक नमबर, जो step है, यह kit NC बनेगा, तो 4 नमबर तक आपका NC बना हुआ ही रहेगा, और यह reverse पे भी काम करेगा, और forward पे भी काम करेगा, इसके बाद, जो आप देखते है, RLS, इसका full from होता है, rotary limit switch, इसके बाद, यह जो symbol आप देख रहे हैं, तो इसमें थोड़ा सा अंतर ह यह जो box के अंदर देख रहे हैं, इसका मतलब है, कि जो आपका rotary limit switch है, इसके अंदर में आपका दोगो कीट है, इसलिए यह box जैसा बना हुआ है, और यह उपर में और एक limit switch है, जिसको हम लोग gravity limit switch बोलते है, जब आप drawing में देखिएगा, किसी किसी drawing में लिखा हुआ रहता है, CWL, counter white limit switch, तो इसमें कोई box बना हुआ नहीं है, मतलब जो counter white limit switch है, इसको जब खोलिएगा, इसके अंदर में आपको सिरिफ एक कीट दिखाई देगा, यह आपको indicate कर रहा है, इसके बाद, जो आपका लिखा हुआ रहता है, SC, मतलब यहाँ पर 1, SC, 1, जो आपका forward side का contactor है, जब आप practical में काम करते हैं, तो देखिएगा, इसका full from समझने में, बिल्कुल भी time नहीं लगगा, SC का मतलब होता है, stator contactor, और 1 लिखा हुआ है, कि जब आप कोई भी जगा में काम करिएगा, तो इसके साथ, जो आपका feral number है, वो match करना पड़ता है, यह एक number contactor और यह दो number contactor, देखिए यहापे एक लिखा हुआ है, और यहापे दो लिखा हुआ है, तो forward contactor और reverse contactor बहुत आसान तरीका से समझ गए, और भी बहुत सरा symbol जो मैं बता रहा हूं, वीडियो को सुरू से लेके last तक देखिएगा, तभी आपका अंदर में doubt नहीं हुआ रहेगा, ACT मतलब stator, contactor और जो hydraulic brake, thyristor लगा हुआ रहता है, इसके लिए आपका T लिखा हुआ है, आप बहुत असान से पर पा रहे हैं, तो इसी तरह से दोस्तों अगर आप कोशिस करिएगा, तो हर चीज का knowledge आप बना सकते हैं, यह जो आपका लिखा हुआ है, टी आ आपका on delay timer होता है, off delay timer होता है, तो इसका अखिर काम क्या है, time को delay करना, इसलिए यहाँ पर लिख देता है, टी आर, time delay relay, इसके बाद आज आता है कि इसका symbol का बाद, तो इस type का अगर आपका symbol दिखाई दे रहा है, तो इसको देखके आपको समझ जाना है, कि यह time delay relay का ही symbol ह जो आपका electrical भासा में बोला जाता है, practical में हम लोग क्या जानते है, कि एक आपका on delay timer होता है, और एक आपका off delay timer होता है, तो जिसमें आपका इस type का symbol दिया हुआ है, इसको देखके आपको समझ जाना है, कि यह on delay है, और अगर जिसमें यह symbol दिया हुआ नहीं रहेगा, तो इ टाइमर है इसके बाद आज आता है दोस्तो आर सी आर सी का मतलब होता है रोटार कॉंटक्टर इस पे लिखा हुआ है एक दो दो टीन मतलब रोटार कॉंटक्टर एक नमबर रोटार कॉंटक्टर दो नमबर रोटार कॉंटक्टर तीन नमबर अभी इस ड्रॉय में जितना सार आपका सिंबल है एक-एक सिंबल के बारे में मैं आप लोग को बता दिया हूं इसके बाद जो आपका ड्रॉइंग है इसको पड़ने में आपको दिकत नहीं होना चाहिए अगर कोई आपसे इसका फुल्फरों के बारे में पूछेगा तो बहुत आसान तरीका से आप बता सकत इसी के लिए दोस्तों हमने क्या किए एक online क्लास श्टार्ट किए एक जो हम ड्रार्इंग बना के विडियो बना का आप लोगों को समझाता हूं क्लास में एक एक पोइंट के बारे में आपको समझा सको अगर आप online says joining करने में इंट्रेस्टेड है तो आप जोइन कर सकते हैं आज के वीडियो के लिए इतना ही नमस्कार जयाई हिंद